इस एकादशी दिला दीजिए अपने पितरों को मोक्ष और खोल दीजिए उनके लिए स्वर्ग के द्वार। पितृपक्ष में होने वाली एकादशी को सारे किए गए सारे पूरे पितृपक्ष का फल आपको इस एकादशी के दिन मिल जाएगा। तो ये एकादशी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये एकादशी कब पड़ रही है? 27 से 28 को। क्या करना है, क्या नहीं करना है, पूजा कैसे करनी है, श्राद्ध कैसे करना है, पितृपक्ष के लिए जरूरी इस एकादशी को क्या करना है, सारी बातें हम जानेंगे इस वीडियो में। तो जय Siya Ram, welcome back to my channel. धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अगर कोई पूर्वज जाने अनजाने में अपने किए हुए कर्मों के कारण यमराज के पास अपने कर्मों का दंड भोग रहे हैं, तब ऐसी स्थिति में indira ekadashi पर विधि पूर्वक व्रत और पूजा करना चाहिए। इसके पुण्य से उनके नाम पर दान कर दिया जाए तो उन्हें सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। indira ekadashi का व्रत करने वाले व्यक्ति के सात पीढ़ियों तक के जो पित्त हैं वो तर जाते हैं, यानी तृप्त हो जाते हैं, तर जाते हैं और उनके लिए जो स्वर्ग का द्वार है वो खुल जाता है, यानी मोक्ष मिल जाता है उनको। इसीलिए ये पितृपक्ष में पड़ने वाली जो एकादशी वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस इस दिन आपको व्रत, पूजा, दान ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़रूरी है करना। तो चलिए जान लेते हैं, पितृ में पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को बहुत ही शुभ माना जाता है और इस को लेकिन ये एकादशी दो दिन तक है, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि एकादशी कब है, 27 या फिर 28 तारीख को। तो एकादशी जो है पूरी तरीके से भगवान विष्णु के लिए समर्पित है और पूरे मन से मान्यता है कि श्री हरि की पूजा की जाए तो पापों से मुक्ति मिल जाती है और कष्ट दूर हो जाते हैं और जीवन सुखमय बन जाता है। और पितृपक्ष में तो पितरों की पूजा की जाती है और मोक्ष की कामना की जाती है। ऐसे में इस एकादशी का महत्व है जो और ज़्यादा ही बढ़ जाता है। तो इसीलिए आपको पितृपक्ष में पड़ने वाली जो एकादशी है उस दिन व्रत रखना जरूर चाहिए। तो चलिए अब जान लेते हैं कि पहले पितृपक्ष में पड़ने वाली एकादशी यानी इंदिरा जो एकादशी है वो किस दिन पड़ रही है। तो हिंदू पंचांग के अनुसार एकादशी तिथि के आरंभ हो रही है 27 सितंबर शुक्रवार को दोपहर में एक बजकर उन्नीस मिनट से होगी और 28 सितंबर को दोपहर दो बजकर पचास मिनट पर इसका समापन होगा। इसीलिए उदया तिथि के अनुसार जो है एकादशी का व्रत जो है वो 28 सितंबर को रखा जाएगा और इसका जो पारण होगा वो होगा 29 सितंबर को, क्योंकि जो द्वादशी युक्त एकादशी होती है उसी में उसका व्रत किया जाता है। तो इसीलिए 28 सितंबर को एकादशी का व्रत रखा जाएगा।
और इसका जो पारण का शुभ मुहूर्त है वो होगा छः बजकर बारह मिनट से सुबह आठ बजकर पैंतीस मिनट तक पारण का शुभ मुहूर्त हो जाएगा। और इसका जो पारण है आपको द्वादशी के समाप्त होने से पहले यानी चार बजकर सैंतालीस मिनट के पहले से ही कर लेना है। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आपको indira ekadashi के दिन पूजा कैसे करनी है। तो indira ekadashi का इसीलिए महत्व तो और ज़्यादा भी हो गया है क्योंकि यह व्रत करने से सिर्फ आपको ही नहीं, आपके पितरों को, पूरे परिवार को, पूर्वजों को भी मोक्ष की प्राप्ति होती है और वह वैकुंठ धाम जाते हैं और उनके लिए जो स्वर्ग के द्वार हैं वो भी खुल जाते हैं। एकादशी के व्रत की जो शुरुआत होती है वो दसवीं तिथि से हो जाती है। तो पद्म पुराण में वर्णित विधि के अनुसार indira ekadashi का व्रत रखने से पहले दसवीं तिथि के दिन पितरों का श्राद्ध करें। दसवीं तिथि में ब्राह्मण, गौ, ग्रास, कौवे और कुत्ते इन सभी को भोजन कराएं। साथ ही इस दिन किसी से गलत व्यवहार आचरण ना करें। दसवीं तिथि को आपको ही सात्विक भोजन करना और रात में आपको भूमि शयन करना चाहिए। अगले दिन यानी एकादशी की तिथि की शुरुआत जब होगी सूर्योदय में आप उठकर साफ सफाई के साथ ही पूजा करने बैठेंगे तो आप व्रत का संकल्प लेंगे। इसके बाद पूजा करने के समय पर आप चौकी लिखाएंगे, वहाँ पर चौकी पर पीला कपड़ा बिछाएं और उस पर श्रीहरि की प्रतिमा स्थापित करें। साथ में माता लक्ष्मी को भी आपको पूजा करनी चाहिए। उसके बाद भगवान विष्णु के आप विधिवत धूप, दीप, अक्षत, पुष्प, वस्त्र इत्यादि फूल मालाओं के साथ भोग नैवेद्य जितना भी हो सकता पूरी विधिवत पूजा आपको भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की करें। साथ में ही एकादशी यानी का पाठ जरूर करें और जो भी आपको विष्णु चालीसा, सहस्त्रनाम जो भी पढ़ सकते हैं वो पढ़ें। उसके बाद व्रत की जो कथा है वो पढ़ें और आखिरी में आप भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की आरती करें, अपनी गलती की क्षमा याचना करें, अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए भगवान के सामने अपनी प्रार्थना रखें। इस तरीके से आप अपने एकादशी की पूजा को पूरा करें। इसके अलावा आप इस दिन दान अपनी सामर्थ्य भर ज़रूर से ज़रूर करें जितना आपसे भी हो सकता है, क्योंकि एक तो ये एकादशी उस दिन दान का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। इसके साथ ही ये पितृपक्ष की एकादशी है तो उसमें दान का जो फल है वो बहुत ही ज़्यादा गुना हो जाता है। तो इसके लिए आप दान जरूर करें। जो चीज़ पितृपक्ष में दान की जाती है, वस्त्र आदि जितना भी अन्न होता है उनका आप दान जरूर करें, किसी की सहायता जरूर करें। इससे आपको भी लाभ मिलेगा और साथ में आपके पितरों का भी आशीर्वाद मिलेगा। साथ में आप अपने पितरों के लिए आप मनोकामना कर सकते हैं ताकि वो वैकुंठ को जाएं, उन्हें मोक्ष मिले और आपके ऊपर उनका आशीर्वाद जो है बना रहे। तो ये इंदिरा जो एकादशी पितृ पक्ष में पड़ने वाली, इसके आप व्रत पूजा पाठ जो भी करेंगे इससे आपके पितरों को तृप्ति मिलती है।
ऐसी मान्यता है कि इस एकादशी पर जो भी आप पूजा पाठ, दान, व्रत सारी ये सारी चीज़ें करते हैं, इससे वो तर जाते हैं और इसकी जो आपकी सारी जो पीढ़ियाँ हैं वो उनका भी आप और उन्हें मोक्ष मिल जाता है, यानी मुक्ति मिल जाती। इसीलिए आपको indira ekadashi के दिन ये सारी चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी, तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।